अपनी ब्रज की भाषा, जहां कहीं दुनिया में जाओ और दाऊ दयाल की नगरी बलदेव से जहां लोग जाएं और पहुंचे, वैसे ही अपनी भाषा, जय बलदाऊ जी की, क्या कर रहे हो, ऐसी भाषा, अपनी भाषा बोलो। भाषा के प्रति सम्मान, पोशाक के प्रति सम्मान, अपने यहाँ के अनुसार जो आपके खान पान है, भोजन है, उसके प्रति सम्मान, यही संस्कृति की रक्षा है। अगर ये संस्कृति की रक्षा न कर पाए, बताओ गोकुल में, बलदाऊ जी में, Vrindavan में फटा जींस पहन के घूमने के लिए मिला है हम लोगों को? ये फटे जींस वाले उधर जाकर ईंटा से रगड़ रगड़ के फाड़ के पहन रहे हैं, बताओ महाराज। और इससे बढ़िया तो हम लोग की धोती कितना बढ़िया, चारों तरफ से खुला है महाराज, वेंटिलेशन वेंटिलेशन। तुम फाड़ रहे हो ईंटा से लेकर, कान छेदवाए रहे हैं, नाक छेदवाए रहे हैं, जीभ छेदवाए ले रहे हैं, बाल ऐसे बनाए रहे हैं, ऐसे जैसे राक्षस आ गया कहीं से। कभी कभी लग रहा है कंस गया नहीं, शकटासुर गया नहीं, पूतना गया नहीं, पूतना के परिवार वाले बाकी हैं, लाल ऐसे बाल करके खड़े हुए। ये क्या है? बोला स्पाइक्स। ऐसा लग रहा है चार सौ चालीस वोल्ट का करंट मार दिया बेचारे को, बाल खड़े हो गए सब। ये आपकी संस्कृति है, ये आपके कल्चर है। आप देखो, आप आप ब्रजवासी माताओं को, आप गोपियों को देख करके मैं सत्य कहता हूं, सत सत बार मेरे शीश झुक जाते हैं। कैसे राधा रानी की तरह और राधा रानी की सखियों की तरह आपके घूंघट जब देखता हूं तो कहता हूं ये भारत है, ये हमारा ब्रज है। इस संस्कृति का विकास पूरी दुनिया में होना चाहिए, ये विकास होना चाहिए। और आप भी जैसे जैसे इस संस्कृति के प्रति प्रेम जताओगे, आपके ही बच्चे डिप्रेशन में हैं, टेंशन में हैं, दवाइयां खा रहे हैं, ठीक नहीं है। मैं बार बार कहता हूं, जिस देश में महाराणा प्रताप जैसे लोग घास की रोटी खा करके भी कभी डिप्रेशन में नहीं गए, झांसी की रानी महाराज बच्चे को पीठ में बांध करके और तलवार से युद्ध करके भी डिप्रेशन में नहीं गई, जहां रघु घोड़े के अस्तबल में बैठ करके भगवान राम के पूर्वज भी घोड़े के अस्तबल में बैठ करके घास खा करके भी डिप्रेशन में नहीं गए, उस भारतवर्ष के लोग बड़ा डिप्रेशन में जाएं, ये शोभा देता है। ये डिप्रेशन और टेंशन हम लोगों के लिए नहीं है, इंग्लैंड वालों और अमेरिका वालों के लिए है, वहां जाए। हम लोग कोई डिप्रेशन टेंशन में नहीं रहते, पर यहां तो बच्चा बच्चा मम्मी हम डिप्रेशन में हैं। अरे तेरी उम्र हो रही तीन साल डिप्रेशन में चला गया। और मम्मी भी बड़ी खुश होती हैं, वो हमारा गोलू है ना, बड़ा आजकल टेंशन में रहता है। टेंशन का बेटा होगा तो टेंशन ही में रहेगा। शर्मा जी का बेटा शर्मा जी होगा, वर्मा जी का बेटा वर्मा जी होगा, गुसाई जी का बेटा गुसाई जी होगा। हाँ भैया, जिनका जो बेटा होगा तो आप में से कोई ना कोई टेंशन जरूर होगा, इसलिए बेटा भी टेंशन पैदा हो गया, बेटी भी टेंशन पैदा हो गई है, वो आप ही का असर पड़ा होगा। पर अब मैं आपसे पूछूं, आप क्यों टेंशन में हो?
ये श्रीमद् भागवत आपके इन समस्याओं का समाधान करेगी। ये श्रीमद् भागवत केवल ऐसा नहीं कि आप संस्कृत के श्लोकों का वाचन करके चले गए और जन सामान्य को पता तक न चला। दस करोड़ श्रीमद् भागवत सुनने वाले लोग हैं और अब संस्कृत जानने वाले लोगों की संख्या सुनोगे तो आश्चर्यचकित रह जाओगे कि इस भारत में संस्कृत कितने लोग जानते हैं। संस्कृत का सम्मान होना चाहिए और इसलिए होना चाहिए कि नासा ने भी यह मान लिया है। अब तो नासा बोले बिना काम चलेगा नहीं। अब नासा तय करेगा कि क्या होगा। नासा बता रहा है कि कितने बजे सूर्य ग्रहण लगेंगे, नासा बता रहा है कि चंद्र ग्रहण कितने बजे लगेंगे। अरे हमारे बलदेव में आज के साठ साल सौ साल पहले ही हमारे पंडित जी झोले में पोथी और पतरा लेकर के शंख निकाल के बता देते थे कि बुधवार को साढ़े सात बजे चंद्र ग्रहण लगेगो। तब नासा कहां था? और साढ़े सात बजे लगता था। अगर बता दिया इतने बजे इतने महीने में सूर्य ग्रहण होगा तो सूर्य ग्रहण होगा। तब अरबों रुपए लगा करके नासा कहां था? झोले में पोथी और पत्री में नासा भरा हुआ था। ये भारत वो स्थान है, भारत की वो संस्कृति है, वो हमारा संस्कृत भाषा है। तुम संस्कृत नहीं पढ़े हो इसलिए तुमको लगता है कि अंग्रेजी में इन्वेंशंस हुए हैं। कोई जाकर के बल्ब बना गया, कोई जाकर के वायुयान बना गया, कोई रेलगाड़ी बना गया। अरे संस्कृत पढ़ो, उनसे हजार गुना उन्नत, चाहे विज्ञान हो, भाषा हो, साहित्य हो, सब में हजार गुना लाख गुना उत्तम हम हैं। कोई शेक्सपियर और कोई लॉ फेलो और दुनिया का कोई भी ऐसा लेखक नहीं है जो हमारे कालिदास, श्रीहर्ष, वाग्भट्ट, इनका महाराज कोई साहित्य में इनके समकक्ष भी खड़ा हो सके। कालिदास के कोई समकक्ष खड़ा हो सके है कोई? ये शेक्सपियर खड़ा होंगे? कहां से खड़ा होगा बेचारा शेक्सपियर जो कहता है sympathy is better than gold, sympathy is better than gold, and how is it possible? Sympathy चाहिए तुमको गोल्ड। अच्छा मैं आपसे पूछता हूं, आपको सहानुभूति चाहिए? अरे ये ये लड़का है कि गया, समृद्धि ज्वेलर्स वाला है कि भाग गया? गया, हाँ। उससे पूछते कि तू बता बेटा कि तेरे को हम सिंपैथी दें कि एक किलो सोना देकर हमारा सोना दे दो, सिंपैथी क्या करेंगे? तो कहता है sympathy is better than gold. कहने की बातें हैं साहब, सब बदल गया है, गोल्ड चाहिए। परंतु आप जब अपने लेखकों के, अपने उन महान आर्ष ऋषियों के बारे में पढ़ेंगे, अब तो कंप्यूटर के लिए सबसे अच्छी भाषा संस्कृत हो गई है। और आपकी कोई गलती नहीं है। मैं हाथ जोड़कर, आप कभी मेरी बातों का थोड़ा भी क्षोभ मत मानना, आपका कोई भी गलती इसमें नहीं है। इसलिए कि ये दुनिया बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया का है।
जहां रुपया मिलेगा मनुष्य जुड़ेगा वहीं पर। आपके संस्कृत को दबा दिया गया, संस्कृत की भाषा को हटा दिया गया। संस्कृत पढ़े लोग अट्ठारह अट्ठारह हजार श्लोक याद हैं Vrindavan में, हमारे यहाँ पर बलदेव में, गोकुल में ऐसे ऐसे विद्वान बैठे हैं, पर उन विद्वानों को कौन जानता है? कहाँ सम्मान है उनका? संस्कृत के सम्मान को कम कर दिया गया है। पर जिसको ना अपनी भाषा आती है ना कुछ भाषा आता है, टूटी फूटी इंग्लिश बोलता है, जींस फाड़ के पहनता है, वो हमारा हीरो बना हुआ है। मेरे भारतवासियों, जब तक आप ईमानदार लोगों का और अपनी संस्कृति मानने वाले लोगों का, संस्कृत में विद्या अध्ययन कर रहे लोगों का, भगवान देवी देवताओं पर विश्वास करके अपने जीवन को सुंदरता से जीने वाले लोगों पर अगर आप आस्था नहीं करोगे और उनका सम्मान नहीं करोगे तो कुछ भी बोलते रहो, अगर लंपटों का सम्मान होता रहा तो दुनिया में लोग लंपट ही बनना चाहेंगे, कोई भी विद्वान बनना नहीं चाहेगा, कोई भी भारतीय संस्कृति से जुड़ना नहीं चाहेगा। सम्मान करना होगा आपको।